Hello friends, welcome to my channel visa guide. Visa guide देखने वाले आपसी फ्रेंड्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं जो वीडियो बना रहा हूं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आप जरूर देखिएगा और हो सके तो इस वीडियो को आप शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप यूरोप जाना चाहते हैं, यूरोप का Visa Application करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि कौन कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पर आप Visa Application कर सकते हो। काफ़ी सारे लोग ऐसे जिन्हों जिनको यूरोप जाना है और Europe visa, यूरोप में Visa Application करना है, तो मैं सब कुछ आपको डिटेल में इस वीडियो में बताऊँगा। उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो लाल कलर का आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ जो बेल का बटन उस पर क्लिक करिएगा, नोटिफिकेशन अपडेट रहेगा, तो मैं कोई भी डालूंगा सीधे आप तक पहुंचेगा और कोई वीडियो आपसे मिस नहीं होगा। तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और हमारे यूट्यूब फैमिली के साथ में ज़रूर जुड़िए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात करूंगा कि कौन सी ऐसी कंट्री है जहां पर आप जा सकते हो, जहां का Visa Application कर सकते हो, यूरोप में कौन कौन से ऐसे ऐसे देश हैं जहां पर आप ट्रैवल कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं आपसे यूरोप के बारे में। और भी कई ऐसे देश हैं जहाँ का आप Visa Application कर सकते हो। सब कुछ आपको मिलेगा इस वीडियो में, बस आप इसको पूरा देखिए। तो बात करते हैं स्विट्ज़रलैंड की। स्विट्ज़रलैंड का जो वीज़ा है आप एप्लीकेशन कर सकते हैं, स्विट्ज़रलैंड आप जा सकते हैं। ट्रैवल के लिए पूरी तरीके से स्विट्ज़रलैंड ओपन हो गया है। कुछ रिक्वायरमेंट है जो आपको पूरा करना है, उसके बाद आप स्विट्ज़रलैंड का Visa Application आप कर सकते हो। रिसेंटली मैंने दो तीन एप्लीकेशन कराए हैं स्विट्ज़रलैंड का, जिसका वीज़ा मुझे मिल भी गया है और मेरे दो तीन सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो जो मुझसे जिन लोगों ने कांटेक्ट किया और उनका मैंने वीज़ा की जो फाइल एप्लीकेशन किया उनको वीज़ा मिला भी है। तो स्विट्ज़रलैंड अगर देखिए सबसे बेस्ट है इस टाइम एप्लीकेशन करने के लिए। रिक्वायरमेंट क्या है कि अगर स्विट्ज़रलैंड अगर आप जा रहे हो तो सबसे ज़रूरी है सेवेंटी टू आवर्स पहले आपका R T P C R test लगेगा। अगर आपको वीज़ा मिल जाता है, अगर आप स्विट्ज़रलैंड जाते हो तो। उसके बाद वैक्सीन का सर्टिफिकेट आपको चाहिए। वैक्सीन खाली स्विट्ज़रलैंड ने कोविशील्ड मांगा है। अगर आपके पास कोवैक्सीन अगर आपने लगवाया है तो वो नहीं लगेगा, कोविशील्ड ही इन्होंने मांगा है। अगर आपने कोविशील्ड वैक्सीन लगवा लिया है तो आप स्विट्ज़रलैंड का Visa Application आप कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे क्वारंटीन मैंडेटरी नहीं है, क्वारंटीन ज़रूरी नहीं है अगर आप स्विट्ज़रलैंड जा रहे हो तो। लेकिन इन केस अगर आपने आपको वहाँ पॉजिटिव निकल जाता है, अगर आप स्विट्ज़रलैंड जाते हो, अगर आप वहाँ कोविड पॉजिटिव आपका निकलता है तो आपको दस दिन के लिए वहाँ पे क्वारंटीन करना पड़ेगा। उसके बाद मैं बात करता हूँ रूस का। रूस का Visa Application आप कर सकते हो। रूस इस टाइम वीज़ा दे भी रहा है, काफ़ी सारे Indian ट्रैवलर हैं जो रूस जा रहे हैं, घूम रहे हैं, टहल रहे हैं। टूरिस्ट Visa Application कर सकते हैं, रूस का Business Visa Application कर सकते हैं, रूस आप जा भी सकते हैं। और रूस अगर आप जा रहे हैं तो सेवेंटी टू आवर्स पहले आपका जो R T P C R test है वो आपका लगेगा। वैक्सीनेशन यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं है, अगर आपने वैक्सीन नहीं भी लगवाया है तो भी आप रूस जा सकते हो। ये टूरिज़्म के लिए पूरी तरीके से ओपन है। और आप अगर रूस जा रहे हो तो आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा अगर आप वहाँ पे आपका पॉजिटिव रिपोर्ट आता है तो। अगर आपका अगर आप अगर आपका पॉजिटिव नहीं आता है तो आपको क्वारंटीन की ज़रूरत नहीं है। अगर पॉजिटिव आता है तो आपको वहाँ पे फोर्टीन डेज आपको रूस में क्वारंटीन करना पड़ेगा। उसके बाद आपका यूरोप में जर्मनी, जर्मनी का भी आप Visa Application कर सकते हो।
जर्मनी भी फाइलें ले रहा है इस टाइम। ये अगर आप जर्मनी जाते हो तो R T P C R test आपका लगेगा सेवेंटी टू आवर्स पहले, और इन्होंने भी कोविशील्ड वैक्सीन ही मांगा है। अगर आपको कोविशील्ड लगा है तो ही आप वैक्स तो ही आप जर्मनी का Visa Application आप कर सकते हो। टूरिज्म के लिए जर्मनी ओपन हो चुका है। अगर वहाँ जाते हैं, अगर आप पॉजिटिव हो जाते हैं या पॉजिटिव आपका R T P C R test आपका पॉजिटिव निकलता है तो दस दिन आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा जर्मनी के अंदर। उसके बाद है फ्रांस। फ्रांस का भी Visa Application कर सकते हो। फ्रांस भी इस टाइम Visa Application ले रहा है और ये भी टूरिज्म के लिए ओपन हो गया है। क्वारंटीन फ्रांस में नहीं मांगा है और अगर आपने वैक्सीन ले लिया है कोविशील्ड तो R T P C R test आपका लगेगा। और उसके बाद आपका है स्पेन। स्पेन का भी Visa Application कर सकते हो। स्पेन ने भी 72 आवर्स पहले R T P C R test मांगा है और स्पेन ने भी कोविशील्ड वैक्सीन कोविशील्ड वैक्सीन को ही परमिशन दिया है। अगर आपके पास, अगर आपने कोवैक्सीन लगाया है तो आप स्पेन का Visa Application आप नहीं कर सकते हो। कोवैक्सीन उन्होंने नहीं अलाउ किया है। अगर आप यूरोप में कहीं भी जा रहे हो तो कोविशील्ड वैक्सीन ही सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। तो यहाँ पर भी आप Visa Application कर सकते हो। मॉरिशस, काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा मॉरिशस के बारे में, मॉरिशस जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हो। सेवेंटी टू आवर्स पहले आपका R T P C R test लगेगा और इन्होंने भी कोविशील्ड को ही मान्यता दे रखा है। कोविशील्ड वैक्सीन अगर आपको लगा है तो ही आप मॉरिशस आप जा सकते हो। अगर आपका पॉजिटिव आता है, अगर आप मॉरिशस अगर आप जा रहे हो, अगर आप वहाँ पे कोविड पॉजिटिव अगर आपका निकलता है तो 14 डेज़ आपको वहाँ पे क्वारंटीन करना पड़ेगा। मॉरिशस में आपको 14 डेज़ आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा। उसके बाद आपका मालदीव, अगर आप मालदीव अगर आप जा रहे हो 72 आवर्स पहले इन्होंने भी R T P C R test मांगा है और मालदीव में वैक्सीन इन्होंने रिक्वायर्ड नहीं कर रखा है। वैक्सीन अगर आपको नहीं भी लगा है जा सकते हो घूमने के लिए। और अगर आपको कोविड पॉजिटिव वहाँ पर निकलता है, इन केस अगर आपका कोई, अगर आपका वहाँ पर टेस्ट होता है या आप कोविड पॉजिटिव अगर आपका वहाँ पर निकलता है तो फ-, तो आपको मालदीव में 14 डेज़ आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा। बात करते हैं Serbia की। अगर आप Serbia जा रहे हो तो भी आपको 72 आवर्स पहले आपको 72 आवर्स पहले आपका R T P C R test लगेगा। Serbia ने भी वैक्सीन, वैक्सीन को रिक्वायर्ड नहीं है, यहाँ बिना वैक्सीन लगाए ही आप जा सकते हो Serbia. और ये भी टूरिज्म के लिए ओपन है, काफ़ी दिन से ओपन है, काफ़ी सारे ट्रैवलर गए भी। अगर आप Serbia जा रहे हैं तो 7 दिन आपको यहाँ पे क्वारंटीन करना पड़ेगा अगर आप Serbia जा रहे हैं तो। ये फ़िलहाल नया रूल आया Serbia का, इससे पहले Serbia में क्वारंटीन सिस्टम नहीं था, लेकिन फ़िलहाल अगर आप इंडिया से अगर आप Serbia जा रहे हो तो आपको 7 दिन क्वारंटीन आपको करना पड़ेगा। उसके बाद मैं बात करता हूँ सेशल्स की। काफ़ी सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया, काफ़ी सारे लोगों ने मुझे पूछा सेशल्स के बारे में, तो ये भी मैं आज आपसे क्लियर कर देता हूँ। सेशल्स अगर आप जाना चाहते हो कैसे जा सकते हो। अगर आप सेशल्स जा रहे हो तो आपका R T P C R test लगेगा। 72 आवर्स पहले इन्होंने मांगा है, 72 आवर्स पहले का इन्होंने R T P C R test मांगा है। और सेशल्स ने वैक्सीन के बारे में नहीं कहा है कि अगर आपको वैक्सीन नहीं भी लगा है तो भी आप सेशल्स जा सकते हो, लेकिन आप अगर आपको वहाँ पे कोविड पॉजिटिव निकलता है तो 14 डेज़ आपको वहाँ पे क्वारंटीन करना पड़ेगा और क्वारंटीन का जो भी खर्चा आएगा वो आपको सेशल्स की गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। तो सेशल्स भी आप जा सकते हो, टूरिज्म के लिए सेशल्स भी ओपन है, लेकिन जो रिक्वायरमेंट है वो आपको फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद है आपका इजिप्ट।
इजिप्ट का आप चाहो तो ई वीज़ा भी ले सकते हो, अगर आप चाहो तो स्टिकर वीज़ा भी ले सकते हो, दोनों चीज़ें इस टाइम अवेलेबल है। अगर आप चाहते हो स्टिकर वीज़ा लेने के लिए तो उसको भी आप जाके ले सकते हो। अगर आप चाहो तो ई वीज़ा एप्लीकेशन करके कहीं भी आप रह रहे हो तो आप आराम से एप्लीकेशन करके ई वीज़ा आप इजिप्ट का ले सकते हो। इजिप्ट अगर आप जा रहे हो तो भी आपका R T P C R test लगेगा। सेवेंटी टू आवर्स पहले इन्होंने मांगा है R T P C R test. और अगर आपने वैक्सीन नहीं भी लगाया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप इजिप्ट जा सकते हो, घूम सकते हो, ट्रैवल कर सकते हो और कोई ज़रूरी नहीं है अगर आपने वैक्सीन नहीं लगाया तो। वैक्सीन आपने लगा लिया है तो ये आपका प्लस पॉइंट है, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। और अगर आप इजिप्ट जा रहे हो तो आपको दस दिन क्वारंटीन आपको करना पड़ेगा, अगर इन केस आप वहाँ पे कोविड पॉजिटिव आपका निकलता है तो। तो आपको दस दिन अपने एक्सपेंस पे आपको इजिप्ट में आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा। उसके बाद मैं बात करता हूँ साउथ अफ्रीका की। साउथ अफ्रीका में काफ़ी सारे कोविड के केस इस टाइम है, लेकिन टूरिज़्म के लिए साउथ अफ्रीका ओपन है। और अगर आप साउथ अफ्रीका जा रहे हो तो यहाँ पर भी आपका सेवेंटी टू आवर्स पहले आपका R T P C R test लगेगा। साउथ अफ्रीका हो तो आप ई वीज़ा के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो, अगर आप चाहो तो स्टिकर वीज़ा के लिए भी एप्लीकेशन कर सकते हो। दोनों फैसिलिटी साउथ अफ्रीका हमें देता है और जिसकी जो फीस है, फ़ीस का कोई चार्ज नहीं, बिल्कुल फ्री है। और जो एप्लीकेशन चार्ज बी एफ एस आपसे लेगा वो एक अलग है, लेकिन वीज़ा वीज़ा फ़ीस कुछ भी नहीं है साउथ अफ्रीका के लिए। तो साउथ अफ्रीका का वीज़ा आप चाहो तो ई वीज़ा ले सकते हो, चाहो तो आप स्टिकर वीज़ा ले सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आपको कौन सा वीज़ा लेना है। अगर आपने वैक्सीन ले लिया है कोविशील्ड तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं लिया है तो भी आप जा सकते हो। वैक्सीन इन्होंने रिक्वायरमेंट नहीं दिया है यहाँ पे। और अगर इन केस अगर आप जा रहे हो साउथ अफ्रीका, वहाँ पे आप कोविड पॉजिटिव निकल जाते हो तो आपको साउथ अफ्रीका में दस दिन आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा। अगर वहाँ पे आप पॉजिटिव निकलते हो तो। अगर नहीं निकलता है आप वहाँ पे पॉजिटिव तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप साउथ अफ्रीका घूम सकते हो, ट्रैवल कर सकते हो, वहाँ पे जा सकते हो और काफ़ी अच्छा रहेगा आपको अगर वहाँ जाते हो तो घूमने के लिए। उसके बाद है यूक्रेन, काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज किया, यूक्रेन का आप स्टूडेंट वीज़ा भी ले सकते हो इस टाइम, और यूक्रेन यूक्रेन का स्टूडेंट वीज़ा भी हो रहा है, टूरिस्ट वीज़ा भी हो रहा है, और चाहो तो ई वीज़ा भी आप ले सकते हो। तीन भी, तीन चार कैटेगरी के वीज़ा अवेलेबल हैं, आप ले सकते हो। और अगर यूक्रेन आप जा रहे हो तो यहाँ पर भी आपका R T P C R test लगेगा, सेवेंटी टू आवर्स पहले आपको R T P C R test कराना पड़ेगा। वैक्सीन की अगर मैं बात करूँ तो वैक्सीन यहाँ पर रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है वैक्सीन यहाँ पर, लेकिन अगर आपने वैक्सीन लगा लिया है कोविशील्ड की तो बहुत ही बेहतरीन है और ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। वैक्सीन अगर लग जाता है तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है अगर आप किसी भी कंट्री में जा रहे हो तो। उसके बाद के लिए यूक्रेन पूरी तरीके से ओपन हो गया है। और अगर आप यहाँ पर जाते हो, इनकेस अगर आप कोविड पॉजिटिव यहाँ पे आपका निकलता है, अगर आप कोविड पॉजिटिव यहाँ पे आप हो जाते हैं किसी भी तरीके से, तो आपको फोर्टीन डेज़ के लिए आपको वहाँ पे क्वारंटीन करना पड़ेगा और ये जो क्वारंटीन है ये आपको अपने एक्सपेंस से होगा। तो फ्रेंड्स, आपको मैंने बताया कि कौन-कौन सी ऐसी कंट्री है जहाँ पर आप वीज़ा एप्लीकेशन कर सकते हो। तो यूरोप में अगर फ़िलहाल आपको वीज़ा एप्लीकेशन करना है तो आप स्विट्ज़रलैंड करिए, आप फ्रांस करिए, आप स्पेन करिए, ये सबसे बेहतरीन रहेगा आपके लिए और यहाँ का वीज़ा आपको मिल भी जाएगा और बस आपकी प्रोफाइल थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए। प्रोफाइल के लिए मैंने आपको बताया ही है कि कैसे आपको अपना प्रोफाइल मेंटेन करना है। तो इस तरीके से आप यूरोप में Visa Application कर सकते हो और स्विट्ज़रलैंड सबसे बेस्ट है और जर्मनी भी बेस्ट है और फ्रांस, स्पेन, इन चार कंट्री का Visa Application कर सकते हो। अगर मैं वैक्सीन की बात करूँ तो आप कहीं भी जा रहे हो, सबसे बेस्ट वैक्सीन अगर आपकी है तो कोविशील्ड है। अभी तक अगर आप वैक्सीन लगवाने का प्लान आप बना रहे हो, अगर आप बाहर ट्रैवल करना चाहते हो, अगर आप बाहर जाना चाहते हो या आप एक ट्रैवलर हो या आपको बाहर जाना है पढ़ने के लिए, आप, अगर आपको जाना है बाहर काम करने के लिए और अगर आप वैक्सीन लगवाना चाहते हो, सबसे बेस्ट रहेगा कि आप कोविशील्ड वैक्सीन ही लगवाओ। कोविशील्ड वैक्सीन जो है वो आपके लिए सबसे बेस्ट है, सबसे बढ़िया है, क्योंकि कोविशील्ड को लमसम देखा जाए तो हर कंट्री ने मान्यता दे दिया है। आप किसी भी कंट्री में आप जा रहे हो तो कोविशील्ड वैक्सीन जो है वो ऑल अराउंड वर्ल्ड में हर जगह मान्यता प्राप्त है। तो कोविशील्ड अगर आप ट्रैवल करना चाहते हो बाहर तो सबसे बेस्ट वैक्सीन है ट्रैवलिंग के लिए। तो फ्रेंड्स, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोगों के साथ में शेयर करना था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेशन फुल लगा होगा। तो अगर आप चाहो तो मेरे फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकते हो, मेरे पेज को लाइक कर सकते हो, मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।